हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है आज की इस वीडियो में। तो आज की वीडियो में हम बनाएंगे Dori और ट्रायंगल के साथ एकदम नया और खूबसूरत सा Palazzo Pant Design. तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम डिज़ाइन के लिए ट्रायंगल बना के तैयार करेंगे। तो ट्रायंगल बनाने के लिए मैंने साढ़े तीन बाई साढ़े तीन इंच का कपड़ा लिया है। सबसे पहले हम कपड़े को ऐसे मोड़ेंगे और एक बार हम इसको ऐसे मोड़ेंगे और इसी तरह से मैंने ये अपने प्लाजो वाले कपड़े में से भी ट्रायंगल बना के रखा है। अब इसके ऊपर ऐसे रखेंगे, कम से कम एक पैर का मार्जिन रखते हुए, और इसकी खुले वाली साइड पे हम सिलाई लगा लेंगे। और अब यहाँ से जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है इसकी हम कटिंग कर देंगे। तो लीजिए, इसी तरीके से मैंने और ट्रायंगल भी बना लिए हैं और इनके ऊपर मैंने अच्छे से प्रेस कर ली है। तो प्रेस करने से ये ऐसे जम जाते हैं। अब यहाँ पे मैंने एक न्यूज़पेपर लिया है और इसके बीच सेंटर में मैंने एक सीधी मार्किंग की हुई है। इसकी चौड़ाई मैंने साढ़े तीन इंच रखी है। अब हम देखिए ऐसे रखेंगे। जो हमने बीच में मार्किंग की है इसके ऊपर थोड़ी सी नोक को चढ़ाते हुए हमें रखना है और यहाँ से भी एक दूसरे ट्रायंगल के ऐसे ऊपर रखेंगे थोड़ा सा, ये देखिए ऐसे ऊपर चढ़ाते हुए, और ऐसे ही हम इसमें दोनों साइड से ये ट्रायंगल अटैच कर लेंगे। तो लीजिए, हमने एक साइड में अटैच कर लिए हैं। अब हम इसी तरीके से दूसरी साइड से भी अटैच कर लेंगे। ऐसे ही रखते हुए इनके ऊपर सिलाई लगा लेंगे। तो लीजिए, ये हमारा कुछ इस तरीके से रेडी हो गया है। अब हम इसके ऊपर Dori अटैच करेंगे। तो ये मैंने Dori जैसी थोड़ी सी मोटी पट्टी बना के रखी हुई है। अगर आपको इस तरह की फैब्रिक पट्टी बनाना नहीं आता है तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में वीडियो की लिंक दे दूंगी, उस वीडियो को देख के आप ये पट्टी बनाना सीख सकते हैं। अब हम इसे बीच सेंटर में रखेंगे और एक हम इस साइड से रखेंगे। ऐसे रखते हुए हम इनकी दोनों साइड पे सिलाई लगाएंगे। और ये हमारा डिज़ाइन बनके रेडी हो गया है। अब इसको हम अपने प्लाजो के ऊपर अटैच करेंगे। तो जो भी एक्स्ट्रा पट्टी है इनकी हम कटिंग कर देंगे। और ये हमारे प्लाजो की सीधी साइड है और डिज़ाइन को हम इसके ऊपर उल्टा रखते हुए और यहाँ पर हम सिलाई लगा लेंगे। तो ध्यान रहे, जो हमने पहले सिलाई लगाई है उस सिलाई को दबाते हुए हमने ये सिलाई लगानी है। अब इसको हम ऐसे खोलेंगे और यहाँ पे हम एक फिनिशिंग वाली सिलाई लगा लेंगे।
और अब हमने एक और फैब्रिक पट्टी ली है, इसको हम ऐसे रखेंगे नीचे की तरफ और यहाँ पे जो हमने पहले सिलाई लगाई है उसी सिलाई के ऊपर हमने सिलाई लगा लेनी है। और इसके बाद में देखिए हम इसको ऐसे सीधा करेंगे और यहाँ से हम इसको ऐसे मोड़ते हुए इसके ऊपर ऐसे पलट देंगे। और जो हमने पहले सिलाई लगाई है उस सिलाई से हल्का सा हमने ये अंदर की तरफ रखना है और फिर हमने उसी सिलाई की लेवल में ये सिलाई लगा लेनी है। ये सिलाई लगाने के बाद में हम इस पे ये लेस अटैच करेंगे। मेरे पास ये इस तरह की लेस पड़ी हुई है तो मैं ये लगा रही हूँ। अगर आपके पास इस तरह की लेस नहीं है तो आप कोई भी इसमें लेस लगा सकते हैं और अगर आपको सिंपल पसंद है तो आप इसको सिंपल भी रख सकते हैं। तो लीजिए ये हमारा कुछ इस तरीके से रेडी हो गया है। अब नीचे से हम पेपर को निकाल देंगे और यहाँ पे हम सुई धागा लेंगे और देखिए आपस में हम इन ट्रायंगल्स को ऐसे अटैच कर देंगे। और यहाँ पे आप चाहें तो इस तरीके से एक एक मोती भी लगा सकते हैं। ये देखिए, तो इसी तरीके से मैं सारे ट्रायंगल अटैच करके फिर मैं आपको पूरा डिज़ाइन दिखाती हूँ कंप्लीट करके। तो लीजिए इस तरीके से मैंने पूरे डिज़ाइन के ट्रायंगल अटैच कर लिए हैं। तो ये हमारा डिज़ाइन बन के रेडी हो गया है। आप देख सकते हो कितना सुंदर और ब्यूटीफुल लग रहा है हमारा ये डिज़ाइन। तो आपको ये डिज़ाइन कैसा लगा है कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। अगर आपको ये डिज़ाइन पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लीजिए ताकि आपको मेरी हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और आप मुझे फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, दोनों का लिंक मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। Thank you.